नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है learn with edufunda. मैं हूं कौशल जायसवाल और दोस्तों मैं इंग्लिश की आज क्लास लेकर आया हूं जिसमें CTET में आपको पता ही है कि पंद्रह नंबर की पेडागॉजी होगी इंग्लिश में। तो दोस्तों इसमें मैंने दो सौ एक दो सौ पचहत्तर क्वेश्चन करा दिया थे, पच्चीस क्वेश्चन आज करेंगे दोस्तों, समझते हुए चलेंगे और इससे और ये पूरी सीरीज देख लेंगे आप तो एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएंगे, इसी से रिलेटेड आएंगे। और कुछ तो आप कुछ क्वेश्चन तो आपको दोस्तों दस आठ से दस क्वेश्चन सेम मिल जाएंगे एज it is. तो दोस्तों बड़े ध्यान से देखिएगा और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं दोस्तों। जैसा आपको पता है दोस्तों, दिया है ready remedial teaching is, remedial teaching आपको पता है, मैंने बताया था कि रेमिडियल टीचिंग क्या होता है। जब जो बच्चे किसी विषय में या किसी विशेष पाठ्यक्रम में कमज़ोर हो जाते हैं उन्हें मुख्य धारा में शामिल करने के लिए रेमिडियल टीचिंग दी जाती है। रेमिडियल टीचिंग या तो <clears throat> class से पहले दें या क्लास से बाद दें, ये एक प्री टीचिंग नहीं है दोस्तों, तो आपको ये थोड़ा भी इसमें डाउट नहीं होना चाहिए कि री टीचिंग है, जी नहीं, री टीचिंग नहीं है। रेमिडियल टीचिंग क्या होता है, एक सिस्टमेटिक प्रोसेस है और इसे बच्चों को जिस विषय में कमजोरी कमज़ोर होते हैं, जिस विषय में उनको थोड़ा डाउट होता है, उनको समझाने के लिए दिया जाता है। ये ग्रुप भी हो, भी हो सकता है और इंडिविजुअल भी हो सकता है। इसमें देखिए दिया है कि रेमिडियल टीचिंग क्या है, तो प्रिपरेशन जी नहीं, प्री टीचिंग बिल्कुल नहीं, रैंडम प्रोसेस नहीं, क्या एक सिस्टमेटिक प्रोसेस है। क्या सबसे पहले हम डायग्नोस करेंगे, सबसे पहले रेमिडियल टीचिंग का सबसे पहले क्या होगा दोस्तों, डायग्नोस करेंगे, उसके बाद उसको क्या करेंगे, टीच करेंगे, फिर टेस्ट लेंगे, फिर रीटीच करेंगे। मतलब पहले उसकी कमजोरी का पता लगाएं कि वो बच्चा किस विषय, मान लीजिए मैथ में उसको दिक्कत है, मैथ में उसको सब्ट्रैक्शन आ रहा है, मल्टीप्लिकेशन आ रहा है, एडिशन आ रहा है, लेकिन बट्टे वाले सवाल जो अपान वाले हो सवाल होते हैं या फिर परसेंटेज वाला सवाल नहीं कर पा रहा है, तो उसकी प, उसको पता लगाएंगे पहले किस में उसको दिक्कत है, उसको डायग्नोसिस करेंगे, फिर उसके बाद से रेमेडियल टीचिंग प्रोवाइड कराएंगे, फिर टेस्ट लेंगे, फिर उसको देखेंगे कितना उसको आया, फिर उसको ये प्रोसेस चलता है, मतलब एक सिस्टमेटिक प्रोसेस है, बस इतना आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है हमारा the principle of selection is based on the assumption that, ये दिया दोस्तों कि the principle of selection is based on assumption that only a few selected and trained teachers can teach, it is not possible to teach the whole language within the, देखिए the principle of selection मतलब जो सिलेक्शन का जो सिद्धांत होता है is based on the assumption that only a few selected and trained teacher can teach, it is not possible to teach the whole language within the prescribed time period and the other construction.
कॉन्स्ट्रेंट्स है। Only a few selected learners can learn the target language, none of this. तो देखिए, देखो इसमें एलिमिनेटेड मेथड लगा सकते हैं दोस्तों। Only is a negative word, इसलिए हटा दीजिए। इसमें भी ओनली ए फ्यू तो हटा दीजिए, बस एक ही ऑप्शन बच जाता है क्या, इट इज नॉट पॉसिबल, ये संभव नहीं है to teach the whole language within the prescribe time period and the other constraints. मतलब ये संभव नहीं है कि केवल एक लिमिटेड टाइम में आप उसको सारी भाषा का ज्ञान दे सकते हो, जी नहीं। उसे एक सिलेक्टेड मतलब जैसे कि क्या है, मान लीजिए कक्षा क्लास एक का विद्यार्थी है, क्लास दो का विद्यार्थी है, तो उसे उतना ही मटेरियल प्रोवाइड, मतलब पाठ्यक्रम में उतना ही मटेरियल दिया जाता है जित-, जितनी उसकी क्षमता हो पढ़ने की और उसके एज के अकॉर्डिंग हो। इसलिए इसको क्या बोलते हैं, प्रिंसिपल ऑफ सिलेक्शन, मतलब सेलेक्टेड चीज़ें उसको पढ़ाए, मतलब कक्षा क्लास टू का है, क्लास थर्ड का है, तो उसको उतना ही चीज़ें जाननी चाहिए जितना उसके अकॉर्डिंग ज़रूरत है और उसकी क्षमता के अनुरूप है और जितना उसको माइंड एक्सेप्ट कर सकता है। ये नहीं कि क्लास थर्ड का बच्चा है उसे हम पढ़ा रहे हैं इंटर का इंग्लिश दे दे रहे हैं, लिटरेचर पढ़ने के लिए दे दे रहे हैं, जी नहीं। क्लास फर्स्ट का है तो उसे राइम पोएम देंगे, छोटे मोटे अल्फ़ाबेट सिखा देंगे, A plus A for apple, B for ball. अब ये ऐसा नहीं कि बड़े बड़े उन, उन, उसको वोकैबुलरी याद करा रहे हैं, उसको टेंस पढ़ा रहे हैं, ग्रामर पढ़ा रहे हैं, जी नहीं। यही मतलब क्या है, इट इज़ नॉट पॉसिबल, संभव नहीं है to teach the whole language in the prescribe time period and the other constraint. ये संभव नहीं है कि उसे एक लिमिटेड समय में इतना ज़्यादा लैंग्वेज एक ही बार देके उसे पढ़ाया जाए। इसलिए क्या होता है, प्रिंसिपल ऑफ सिलेक्शन आता है, ताकि उसको लिमिटेड और सिलेक्टेड चीज़ें ही उसके अकॉर्डिंग, उसके एज के अकॉर्डिंग, उस क्लास के अकॉर्डिंग पढ़ाया जाए, ताकि उसका जितना माइंड एब्जॉर्ब कर सके। नेक्स्ट है हमारा the teaching of composition is related to, दिया है दोस्तों, the teaching of composition is related to listening skill, speaking skill, reading skill या राइटिंग स्किल। बताएं दोस्तों, the teaching of composition is related to listening skill, speaking skill, reading skill या राइटिंग स्किल। पढ़ाना दोस्तों, ये पूछ रहे हैं पढ़ाना किससे मतलब संबंधित है, बताएं पढ़ाना किससे संबंधित है। तो दोस्तों टीचिंग जब भी पूछे teaching of composition related to, तो किससे है दोस्तों, राइटिंग स्किल से। किससे है, राइटिंग स्किल से है आपका, राइटिंग स्किल से है। नेक्स्ट है हमारा principle of emphasize on model reading by the teacher. Principle of dash emphasizes मतलब प्रभाव डालता है या फिर जोर डालता है, मतलब कौन सा सिद्धांत है जो जोर डालता है, emphasize on model reading by the teacher, selection, testing, gradation या प्रेजेंटेशन। बताएं दोस्तों। तो आपको पता है दोस्तों कि हम सेलेक्ट, ठीक है, सिलेक्शन भी है, टेस्टिंग भी ग्रेडेशन, लेकिन हम उस बच्चों को कैसे अपनी बातों को प्रस्तुत कर पा रहे हैं, कैसे प्रेजेंट कर पा रहे हैं ताकि वो बच्चा समझ पाए। सबसे मेन क्या होता है, थिंग्स होती है किसी भी चीज़ को मॉडल रीडिंग में प्रेजेंट करने का। तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों, presentation. The principle of presentation emphasize, मतलब क्या करता है, उसमें जोर डालता है on model reading by the teacher.
मतलब कैसे आप अपनी बात को सामने वाले व्यक्ति को कैसे समझा पाते हो, that is the main factor of the teaching. Next है हमारा language skill can be learn better, मतलब जो भाषा की दक्षता है सबसे अच्छी तरह से सीखी जा सकती है कैसे, if they are taught in integrated manner with the help of challenging drills through written test and practices, या फिर इफ टॉट इन आइसोलेशन। चलिए दोस्तों नीचे शुरू करते हैं। इफ टॉट, यदि उन्हें, उन्हें अलग अलग पढ़ाया जाए तो दोस्तों आपको पता है कि हम शुरू से पढ़ते आ रहे हैं कि सबकी चीज़ को क्या एक साथ सम्मिलित करके पढ़ाना चाहिए, तो ये तो गलत है दोस्तों। If through written test and practice, जी नहीं, इससे क्या होगा, with the help of challenge, केवल मान लीजिए बच्चा कुछ जान ही नहीं रहा है, उसे आप खूब चैलेंज मतलब चुनौतीपूर्ण कार्य दे रहे हैं तो नहीं, सबसे इसका बेस्ट ऑप्शन है if they are taught in an integrated manner, मतलब उन्हें क्या एक साथ सम्मिलित करके पढ़ाओ। जैसे क्या मतलब एल एस आर डब्ल्यू, मतलब पहले लिसनिंग कराइए, उसको पढ़ाइए ए फॉर एप्पल, तो बच्चा सुनेगा, फिर स्पीकिंग उसे बोल, बोलने के लिए बोलेगा तो बोलेगा A for apple, B for ball, C for cat. फिर रीडिंग, उसको पढ़ना, अक्षर पहचाना जाना चाहिए कि ए फॉर एप्पल होता है, बी फॉर बॉल होता है, फिर उसको लिखने के देंगे। अब छोटे बच्चे जब क्लास में जाते हैं, बहुत छोटे शिशु जो मतलब किड्स होते हैं छोटे वाले चैप, सबसे पहले क्या देते हैं, सुनते हैं, फिर बोलना शुरू करते हैं, फिर धीरे हल्का का पढ़ना, फिर वो टीचर उसको देती है A, A for A B बना के, तो बच्चे उसके नीचे एज ए फॉलो करते हुए लिखते हैं। तो दोस्तों क्या हो, इंटीग्रेटेड मतलब सबको एक साथ सम्मिलित करके पढ़ाएंगे तब वो बेस्ट लर्निंग होगा। नेक्स्ट है हमारा अगला है, according to Herbart grammar should be taught by inductive method, deductive method, A and B, या फिर बताएं। हर्बर्ट, हर्बर्ट के अनुसार व्याकरण कैसे पढ़ानी चाहिए, इंडक्टिव मेथड में या डिडक्टिव मेथड में, ए एंड बी या फिर नन ऑफ this, बताएं दोस्तों। सॉरी, आपको बताया दोस्तों इसका मतलब क्या होता है, एक दो ही विधि होती है दोस्तों, एक आगमन विधि, एक होता है निगमन विधि। तो दोस्तों तो according to Herbart grammar should be taught by, तो इसमें क्या होता है दोस्तों, इसमें उदाहरण से व्याकरण की तरफ जाया जाता है, इसमें पहले रूल, रूल दिखाया, सिखाया जाता है, मतलब व्याकरण टू उदाहरण। तो दोस्तों सबसे बेस्ट कौन सा होगा, डिडक्टिव मेथड, मतलब व्याकरण से आप रूल की तरफ जाएंगे, इस यही बेस्ट मेथड होता है ग्रामर पढ़ने का। नेक्स्ट है हमारा what is the means of communication. Communication मतलब क्या होता है दोस्तों, कम्युनिकेशन मतलब क्या होता है, वार्तालाप, वार्तालाप। तो what is the mean means of communication, मतलब वार्तालाप का संवाद का मतलब क्या है, reading of sentence, reading of essay, expression of meaning या यूजिंग फंक्शन एंड नोशंस। बताएं दोस्तों इसका क्या आंसर होगा।
तो दोस्तों अपनी बात को दूसरे से समझा देना ही क्या होता है, कम्युनिकेशन होता है। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे ए है, यहाँ पे बी है, मान लीजिए ए ने बी को कुछ कहा, ठीक, बी सुन लिया और उसका रिप्लाई ना करे, मतलब केवल ये क्या करे, इसने यहाँ पे अपनी बात को ट्रांसफर किया और बी उसको लेकर चुपचाप बैठा हुआ है, सुन लिया, तो इसको संवाद नहीं कहेंगे, इसे कम्युनिकेशन नहीं कहेंगे। बिकॉज जब तक ए ने बी को कुछ कहा और बी यहाँ से रिप्लाई नहीं देता है तब तक वो कम्युनिकेशन नहीं कहा जाएगा दोस्तों। तो जब ए बी को कुछ कहेगा और बी उसका रिप्लाई देगा तब ये क्या होगा, प्रॉपर कम्युनिकेशन होगा। तो अपनी बात को किसी भी भाषा में समझा देना ही क्या होता है, एक्सप्रेशन ऑफ मीनिंग, मतलब इसका हो जाएगा what is the meaning of communication, expression of meaning. जैसे आप सोच सकते हो दोस्तों केवल बोलचाल में ही कम्युनिकेशन नहीं होता है। आप देखे होंगे जो गूंगे होते हैं, जो बोल नहीं पाते, बहरे या गूंगे, उनको साइन लैंग्वेज सिखाया जाता है। ऐसे देखोगे ना अपने समाचार में आता था डीडी नेशनल पे, ऐसे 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 करके, तो क्या वो साइन लैंग्वेज है, वो भी स, वो, आप जो गूंगे बच्चे होते हैं उनको साइन लैंग्वेज समझाया जाता है, क्योंकि स्पेशल जो सीखे होते हैं या जो टीचर होते हैं वो ऐसे ऐसे करके अपने हाथों के इशारे से तो बच्चे समझ जाता है, फिर वो भी अपना इशारा करके तो टीचर समझ जाते हैं। ये भी क्या एक तरह से क्या एक कम्युनिकेशन है, बिकॉज भले उसमें आवाज़ नहीं है लेकिन वो क्या इशारों की बातें वो समझ रहा है, वो उसकी बातें ये समझ रहा है, तो वो भी क्या एक प्रकार का टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन ही है। नेक्स्ट है हमारा proficiency test includes speaking, reading, writing and speaking. बताएं दोस्तों क्या होगा, मतलब प्रोफिशिएंसी आप कैसे टेस्ट करोगे, प्रोफिशिएंसी में कौन कौन सी चीज़ें इंक्लूड होती हैं, तो क्या होती है दोस्तों, प्रोफिशिएंसी कह लो या फिर या फिर इसको बोलो प्रोडक्टिव, प्रोडक्टिव स्किल, ये भी आ सकता है, या फिर ऐसे आ सकता है एक्टिव स्किल। तो दोस्तों इसको क्या बोलेंगे, तो एक्टिव स्किल कौन कौन से हैं आपका, स्पीकिंग है, अरे आप अपनी बात को किसी के सामने प्रस्तुत करोगे वो क्या है, आप बोल रहे हो ना, बाहर निकाल रहे हो अपनी बात। फिर एक तरह से क्या है राइटिंग स्किल, एक राइटिंग है, मतलब ये दोनों क्या है आपका, ये प्रोडक्टिव स्किल कर लीजिए, राइटिंग स्किल कर लीजिए, या फिर प्रोफिशिएंसी टेस्ट कर लीजिए। आप ऐसे ही तो बता सकते हो, मान लीजिए कोई आपको टेस्ट ले रहा है तो या तो आप उस, आपको मौखिक टेस्ट लेगा या फिर आप उसको टेस्ट, जैसे हम लोग एग्जाम पेपर, पेपर पेंसिल वाला टेस्ट लेगा कि आप लिख के दिए, फिर वो जज कर रहा है कि क्या आपको मिलना चाहिए क्या नहीं। तो दोस्तों दो आप बाकी पैसिव स्किल क्या, क्या कौन कौन होते हैं आपके, रीडिंग और लिसनिंग। रीड कर रहे हो तो अपने अंदर ले रहे हो, लिसन सुन भी रहे हो तो ग्रहण करो, तो ग्राह्य है ये और ये ये पैसिव स्किल है, और वो जो अब बोलना और लिखना क्या है, एक्टिव स्किल है। नेक्स्ट है हमारा the basic requirement of a language proficiency test is that it must be reliable, simple, complex. बताएं दोस्तों क्या होगा, पूछ रहा है द बेसिक रिक्वायरमेंट, जरूरत इसका होता है, मतलब क्या होता है दोस्तों, जरूरत। लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट में भाषा दक्षता जो जांच होता है उसमें सबसे ज़्यादा क्या है, तो कॉम्प्लेक्स नहीं, जटिल नहीं बनाना है, एम्बिशियस भी नहीं बनाना है, सिंपल भी नहीं, रिलायबल होना चाहिए। मतलब क्या होना चाहिए, विश्वास होना चाहिए, जितना जिस चीज़ के लिए आप तो टेस्ट ले रहे हो उसे वो जज करे, ये इसका मेन गुण होना चाहिए, रिलायबल। नेक्स्ट है हमारा the basic language skills are, कौन का, listening, speaking, reading, translation, speaking, talking, answering, expression. तो दोस्तों इसमें क्या होता है, द बेसिक लैंग्वेज स्किल, जो लैंग्वेज स्किल का जो बेसिक होता है वो क्या है, तो दोस्तों आपको पता है एल एस आर डब्ल्यू, सबको पता है क्या होता है, L S R, listening, speaking, reading and writing, यही आपके क्या है बेसिक लैंग्वेज है। और ये भी पूछ सकता है ये इंटीग्रेटेड मैनर में चलते हैं, मतलब एक के बाद तीन चार आपस में जुड़े हुए हैं, लिसनिंग फिर स्पीकिंग फिर रीडिंग एंड राइटिंग। नेक्स्ट है हमारा remedial programme is designed keeping in mind. जब रिमीडियल टीचिंग होती है दोस्तों, रिमीडियल मतलब जो रिमीडियल टीचिंग होती है ये डिजाइन जब किया जाता है, जिसको जब किया जाता है तो बच्चों के किस गुण को ध्यान में रखकर किया जाता है। ईच स्टूडेंट स्ट्रेंथ, बच्चों के सबसे ज़्यादा किस विषय में पकड़ है, उनकी ताकत किस में है, इस बात को ध्यान में रखकर, या फिर ईच स्टूडेंट वीकनेस, या सभी बच्चों की कमजोरियों को जांच कर, फिर each student strength and weakness. तो दोस्तों सब इस सब डिजाइन होता है। सबसे पहले क्या, सभी बच्चों के उनकी सबसे अच्छी किस विषय में अच्छी पकड़ है और किस विषय पर वो कमजोर है, उसको ध्यान में रखकर रिमीडियल टीचिंग दी जाती है। अरे बच्चा मान लीजिए मैथ से आ रहा है, मैथ साइंस इंग्लिश सब पढ़ रहा है, तो बच्चा टीचर को पता है कि ये इंग्लिश में सही है, हिंदी में सही है, साइंस में सही है, लेकिन मैथ में थोड़ा कमजोर है, तो उसको हिसाब से बस केवल उसको मैथ की रिमीडियल टीचिंग प्रोवाइड कराई जाएगी। तो उसको मतलब उसको टीचर को ये पता होना चाहिए कि बच्चे का पकड़ किस सब्जेक्ट में सबसे अच्छा है और किस में ये कमजोर है, उसके हिसाब से रिमीडियल टीचिंग प्रोवाइड कराई जाती है। नेक्स्ट है हमारा the basic requirement of a language proficient test is that must be. तो दोस्तों ये हो चुका है, रिलायबल होगा, बता चुका हूं मैं। नेक्स्ट है हमारा कि which of the following is a qualitative evaluation technique. इसमें सबसे अच्छा गुणात्मक जो आकलन है, इसका मतलब क्या होता है, आकलन, आकलन टेक्निक कौन सा है, cumulative records, anecdotal records, checklist, rating, all of the above. बताएं दोस्तों। तो दोस्तों इसमें आकलन के लिए क्या होता है, सबसे चेकलिस्ट, तो बस चेकलिस्ट में क्या होता है कि हाँ ये बच्चे, बच्चे, बच्चा क्या है, पढ़ने में सही है, खेलने में गलत है, ऐसे बस क्रॉस चेक, इसमें मतलब कोई नहीं है, रेटिंग स्किल भी नहीं है। एनेक्डोटल रिकॉर्ड जो होता है दोस्तों वो बच्चे की सभी उपलब्धियों के बारे में बताता है, किसमें ये कमज़ोर है, पढ़ने में सही है, किस विषय साइंस में गलत है, मतलब गलत मतलब आई मीन, कमज़ोर है, फुटबॉल अच्छा खेलता है, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी में सही है, वाद विवाद प्रतियोगिता में सही है, तो पूरा रिकॉर्ड जो होता है एनेक्डोटल रिकॉर्ड वो सही है। और यहाँ पे पोर्टफोलियो होता दोस्तों, ये और ये होता पोर्टफोलियो, पोर्टफोलियो होता तो ये भी बेस्ट ऑप्शन हो सकता था। नेक्स्ट है हमारा eval evaluation in in education is, मतलब शिक्षा में आकलन जो है continuous but not cumulative, cumulative but not continuous, neither continuous और not cumulative, both continuous and cumulative. बताएं इसमें से कौन सा आंसर सही होगा दोस्तों, बताएं। तो दोस्तों इसमें पता है आपको कि एनसीएफ 2005, एनसीएफ 2005 क्या बोलता है दोस्तों कि सतत मूल्यांकन, आप हिंदी में पढ़े होंगे पेडागॉजी में सतत मूल्यांकन की बात करता है। तो मतलब आकलन कैसा होना चाहिए, बोथ कंटिन्यूअस एंड क्यूमुलेटिव, सभी पक्षों को देख होना चाहिए, केवल उसके पढ़ाई से जज नहीं कर सकते कि आप पढ़ने में ठीक नहीं तो जीवन में कुछ नहीं कर सकता। ऐसा सोचा गया होता तो सचिन तेंदुलकर, साइना नेहवाल, ये सब जितने भी हैं ये हमें बेस्ट प्लेयर या बेस्ट एथलीट्स हमें नहीं मिलते। तो इसलिए क्या है, सतत सतत मूल्यांकन के साथ में कंटिन्यूअस आकलन तो होना ही चाहिए, साथ में क्या होना चाहिए, स्कॉलास्टिक और को स्कॉलास्टिक दोनों होने चाहिए, मतलब शैक्षिक और सहशैक्षिक, मतलब पढ़ाई के साथ साथ उसके एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी, मतलब खेलने में कैसा है, फुटबॉल पसंद है, क्रिकेट पसंद है, या हो सकता है कि पढ़ने में ठीक नहीं है लेकिन उसको फुटबॉल का अच्छा प्लेयर हो तो भी सही है। तो दोस्तों सबके साथ साथ मतलब सतत मूल्यांकन के साथ साथ उसके सारे पक्षों का आकलन होना चाहिए, ये इसका मतलब होना चाहिए। नेक्स्ट है हमारा कि an attainment test aim to measure, बताएं दोस्तों, an attainment test to aim, an attainment test aims to measure how much a learner has learned for what he has been taught, या how much a learner, मतलब अटेनमेंट टेस्ट जो होता है उसका लक्ष्य क्या होता है कि बच्चे ने कितना सीखा, या फिर how much a learner needs learn to pass and कि कितना बच्चे ने कितना सीखा जिससे वो परीक्षा पास हो सके, या फिर the speaking ability of a learner, बोलने की क्षमता बच्चे की, या फिर the teaching ability of teacher, या फिर अध्यापक की क्षमता की। तो जी नहीं दोस्तों, how much a learner has learn मतलब बच्चे ने कितना सीखा, and what he has been taught, और उसे कितना सिखाया जाएगा, ये बात बताई जाती है अटेनमेंट टेस्ट से। नेक्स्ट है हमारा कि quantitative evaluation, quantitative evaluation techniques are divided into, मात्रात्मक, उसका मतलब क्या होता है दोस्तों, मात्रात्मक मात्रात्मक आकलन, इवैल्यूएशन जो होता है, मूल्यांकन, इसको आकलन कर लीजिए या मूल्यांकन कर लीजिए, मूल्यांकन। टेक्निक्स आर डिवाइडेड, मतलब मात्रात्मक मूल्यांकन जो टेक्निक कितने भागों में विभक्त है, oral technique test, written technique test या फिर प्रैक्टिकल टेक्निक्स या ऑल ऑफ the above. तो दोस्तों ये ओरल भी होता है, मौखिक आकलन मूल्यांकन भी होता है, लिखित भी होता है और प्रैक्टिकल भी होता है, मतलब प्रायोगिक भी होता है। तो ऑल ऑफ द एबव इसका आंसर हो जाएगा, माने option number D, D for Denmark. Next है हमारा क्राइटेरिया ऑफ असेसमेंट is, assessment मतलब जो असेसमेंट जो होता है आपका, इसका क्राइटेरिया क्या है, असेसमेंट गाइडलाइन, स्कोरिंग की, केवल नंबर पाने इसका मतलब होता है, या फिर question wise distribution of marks, या फिर प्रश्नों के आधार पर अंकों का वितरण, या फिर general impression of students ability, या फिर एक साधारण छाप बच्चों की योग्यता पर। तो बताएं दोस्तों इसमें आंसर कौन सा होगा। तो क्राइटेरिया असेसमेंट क्या होता है कि इस मतलब general impression of a student ability, मतलब बच्चों की हल्की मतलब अच्छी खासी जानकारी, मतलब बच्चे की क्षमता क्या है। इसमें देखिए अगर ये पूछते लेवलिंग नहीं करना है बच्चे के, कोई बच्चा कम जानता है नहीं, इसका मतलब ये हुआ कि बच्चे मतलब की क्षमता के अकॉर्डिंग उसका असेसमेंट लिया जाता है। असेसमेंट ये पता चलता है कि बच्चे की मतलब ठीक ठाक है, किस विषय में कमजोर है, चाहे मतलब ये सब पता लगाने के लिए होता है। अगला है दोस्तों कि इन आवर कंट्री, हमारे देश में, इसका अर्थ क्या है, इन आवर कंट्री हमारे देश में, English does not stand alone, English अकेला नहीं है। It needs find its place along with other Indian language, other international language, other Indian dialects या फिर ऑल ऑफ this. दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा अदर इंटरनेशनल लैंग्वेज, जैसे आपका फ्रेंच हो गया, स्पेनिश हो गया, ये सब क्या है, ब्रिटिश इंग्लिश हो गया, ये सब क्या है, इसके साथ साथ इंग्लिश के साथ साथ ये सब भी सिखाया पढ़ाया जा रहा है। अब देखो जर्मन हो गया, फ्रेंच हो गया, ये सब क्या है बता, ये भी इसके साथ साथ इंग्लिश के साथ साथ ये भी इसके भी कोर्स चलाए जा रहे हैं, पढ़ाए जा रहे हैं। Formative assessment is as, as formative दोस्तों क्या होता है आपको पता है, फॉर्मेटिव और दो होते हैं, एक होता है सम्मेटिव जो एंड ऑफ द सेशन लिया जाता है, मतलब सत्र के अंत में, एंड ऑफ द सेशन, और एक होता है दोस्तों फॉर्मेटिव जो ड्यूरिंग सेशन, मतलब ये सत्र के दौरान कई बार लिया जाता है। तो क्या of learning, at learning, in learning या फॉर लर्निंग, तो बताए दोस्तों, तो फॉर्मेटिव से क्या होगा, फॉर लर्निंग हो जाएगा, आपको पता है, फॉर लर्निंग फॉर्मेटिव से होता है और ऑफ लर्निंग सम्मेटिव होता है। अफेक्टिव फैक्टर्स दिया दोस्तों, affective factors in motivation are linked to student ability to complete a language task, survival and safety needs, own perceptions of their ability, understanding success and failures. बताएं दोस्तों इसमें आंसर क्या होगा।
तो दोस्तों अफेक्टिव फैक्टर जो मतलब सबसे प्रभावपूर्ण तथ्य जो है मोटिवेशन का, वो क्या ability to complete a language task जी नहीं, सर्वाइवल सेफ्टी नीड्स नहीं, और प्रोसेस ऑफ their ability नहीं, ये होगा अंडरस्टैंडिंग सक्सेस एंड फेल्योर्स, मतलब सफलता और आ, सफलता और क्या बोलते हैं उसको, असफलता के बीच सम, अंतर समझ जाना, ये क्या है मोटिवेशन है कि मतलब एक बार हम हार भी गए, मतलब एक बार हो सकता है किसी एग्जाम में हम फेल भी हो जाएं, चाहे नंबर कम आए, तो इसका मतलब ये नहीं कि हमारे अंदर कोई क्षमता नहीं है, हमें पास नहीं हो सकता। ये मोटिवेशन होता है कि अगली बार और मेहनत करेंगे। हो सकता है कि तमाम सारे दिमाग तैयार नहीं हो, चाहे तबीयत खराब हो, और सारी बाह्य प्रेरक भी हो सकती हैं इसके नंबर कम पाने का। तो इसका मतलब सफलता और असफलता के बीच के अंतर को समझ पाना ही क्या है मोटिवेशन है कि केवल नंबर हम डिसाइड नहीं कर सकते कि हम जीवन में आगे नहीं बढ़ सकते, ये मतलब इसका कहने का है। अगला है कि कम्युनिकेटिव लैंग्वेज टीचिंग सबसे बेस्ट दोस्तों इस समय का है, सबसे ज़्यादा मॉडर्न इंग्लिश में ये चल रहा है। Communicative language teaching is concern with teaching vocabulary and grammar through rules of spelling. तो दोस्तों कम्युनिकेटिव लैंग्वेज टीचिंग में ग्रामर नहीं होता। A teaching language to learn for written test जी नहीं, रिटन टेस्ट भी नहीं होता। इंटरप्रेटिंग ग्रामर रूल्स हटा दीजिए। इनहेंसिंग, ये देखिए receptive and productive skills very good, such as speaking, listening and writing. तो दोस्तों इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा, ऑप्शन नंबर डी। क्या होगा दोस्तों, option number D is the right answer. क्या होगा इसका, ऑप्शन नंबर डी, एक मिनट, ऑप्शन नंबर डी। तो कम्युनिकेटिव लैंग्वेज टीचिंग क्या है दोस्तों, कम्युनिकेटिव लैंग्वेज टीचिंग में अधिक से अधिक बच्चों को इन्हेंस करना ताकि वो बात कर सके। इसमें मदर टंग क्या होता है, इनिशियली वे में टॉलरेटेड होता है, मतलब हल्का फुल्का मदर टंग से भी आप बात कर सकते हो। इसमें कम्युनिकेटिव लैंग्वेज टीचिंग में बच्चों को एक ग्रुप बना के उनको एक रोल प्ले कराया जाता है। ये सब मॉडर्न टेक्निक में सबसे बेस्ट मेथड है क्या, कम्युनिकेटिव लैंग्वेज टीचिंग। ये कई बार ये क्वेश्चन आ चुका है दोस्तों। नेक्स्ट है हमारा कि the term comprehensive in a continuous and comprehensive evaluation means, मतलब देखिए दोस्तों वही क्वेश्चन सेम है कि comprehensive in continuous and मतलब सतत मूल्यांकन का मतलब क्या हुआ, scholastic and development, co scholastic development, academic skill, scholastic and co scholastic development. बताएं दोस्तों इसमें क्या होगा आंसर। तो मैंने बताया था दोस्तों द टर्म कॉम्प्रिहेंसिव मतलब कॉम्प्रिहेंसिव बेस्ट है, कंटिन्यूअस लगातार जो आकलन मूल्यांकन होता है, केवल इसका मतलब शैक्षिक गतिविधियों का मूल्यांकन होता है, जी नहीं, केवल सहशैक्षिक भी नहीं होता है, एकेडमिक स्किल का मतलब नहीं है। क्या होता है इसका शैक्षिक और सहशैक्षिक प्रगति का आकलन ही क्या कहलाता है आपका कंटिन्यूअस कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन कहलाता है। कौन कौन, स्कॉलास्टिक और को स्कॉलास्टिक दोनों को साथ लेकर चलता है इसमें कंटिन्यूअस जो कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन होता है, सीसीई जिसका फुल फॉर्म होता है। क्या होता है दोस्तों, सीसीई भी आ सकता है आप, क्या होता है कंटिन्यूअस कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन।
नेक्स्ट है हमारा which type of evaluation is process centred, बताएं दोस्तों प्रोसेस सेंटर्ड कौन कौन है, इसमें से कौन है, फॉर्मेटिव या फिर सम्मेटिव या इंटरनल एक्सटर्नल। तो दोस्तों इसमें दिया है which type of, which type of evaluation, कौन सा मूल्यांकन प्रोसेस सेंटर्ड है दोस्तों, फॉर्मेटिव। क्यों? क्योंकि इसमें, इसमें क्या होता है दोस्तों, यूनिट टेस्ट होता है। और सम्मेटिव में क्या होता है दोस्तों, सम्मेटिव में टर्म टेस्ट होता है। मतलब यूनिट टेस्ट मतलब आपने दो लेसन पढ़ा दिया, उसके बाद से आपने टेस्ट ले लिया। तो चार फॉर्मेटिव टेस्ट होते हैं सीबीएसई बोर्ड में और दो समेटिव टेस्ट, चार फॉर्मेटिव दो सम्मेटिव होता है। तो एक यूनिट पढ़ाने के बाद टेस्ट ले लिया गया, फिर उसके बाद फिर एक यूनिट दो महीने बाद फिर टेस्ट ले लिया गया यूनिट पढ़ा के, तो इसमें यूनिट टेस्ट होता है। तो सबसे बेस्ट होता है फॉर्मेटिव टेस्ट, जो फॉर लर्निंग के यूज बेस पे चलता है। ये दोस्तों ऐसे क्वेश्चन है जो एज, एज इट इज आपको एग्जाम में देखने को मिल जाएंगे। Proficiency evaluation includes only spoken, spoken written English, only reading. अभी ये क्वेश्चन आया था दोस्तों, बस थोड़ा सा लैंग्वेज चेंज किया हुआ है। तो आपको पता है कि प्रोफिशिएंसी टेस्ट कैसे होता है, या तो आप बोल के मौखिक परीक्षा देंगे या फिर लिखित परीक्षा देंगे, इसमें ज़्यादा सोचने वाली बात ही नहीं है। या तो आप मौखिक देंगे या फिर लिखित देंगे, यही प्रोफिशिएंसी टेस्ट है। अब किसी व्यक्ति का कैसे आकलन कर सकते हो, या तो उसका कुछ प्रश्न पूछ के आप आकलन कर लेंगे हाँ कितना जानता है कितना नहीं जानता है, या फिर कुछ उसको क्वेश्चन दीजिए लिखने के लिए, वो करके दे देगा, उसको देख कर बता सकते हैं कि आप सही है, इसमें क्षमता है पढ़ने के लिए नहीं है। तो क्या हो दोस्तों, मौखिक और लिखित। नेक्स्ट है हमारा, एक मिनट दोस्तों, आज का लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि what is the desired goal of communicative approach. बताएं दोस्तों, पूछ रहा है कि डिजायर्ड गोल क्या है communicative approach, linguistic competence, grammatical competence तो काट दीजिए, सोशियो कॉम्पिटेंस काट दीजिए, ये भी काट दीजिए, क्या होगा कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस, मतलब उन सबों की बातचीत की, बातचीत की क्षमता जो होती है उसको बढ़ाने का मतलब क्या होता है कम्युनिकेटिव में अधिक से अधिक बच्चा इंग्लिश टारगेट लैंग्वेज में बात कर सके। टारगेट, टारगेट लैंग्वेज कोई भी हो सकता है, संस्कृत हो सकता है, हिंदी हो सकता है, इंग्लिश हो सकता है, कुछ भी टारगेट लैंग्वेज हो सकता है, उसमें अधिक से अधिक बच्चा उस भाषा में बात कर सके। कम्युनिकेटिव अप्रोच का मतलब यही होता है कि कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस मतलब उसकी बात करने, चीत करने की क्षमता क्या हो, इन्हेंस हो, वृद्धि हो सके। दोस्तों तो चार बातें याद रखिएगा बस कि इंटीग्रेटेड मन में चलेगा L S R W, remedial teaching से क्वेश्चन आते हैं आपके, सिमेंटिक ये सब बता चुका हूं दोस्तों। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। आप ये सीरीज देख लीजिएगा, लगभग सौ क्वेश्चन है दोस्तों, सौ क्वेश्चन में आपको मिल जाएंगे, एज इट इज क्वेश्चन मिलेंगे। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, धन्यवाद।